उदर जबलपूर से बड़ी कवर है जहां दो लाख नर्सिंग चात्रों को जटका लग सकता है B.A.C. नर्सिंग का सत्र 2023-2024 जीरो इयर घोशित हो सकता है इंडियन नर्सिंग काउंसिल ने हाई कोट में मौकिक जवाब दिया है 2024-2025 की मानिता प्रक्रिया शुरू हो चुकी है 2023-2024 की मानिता नहीं दी जा सकती है ये कोट में नर्सिंग काउंसिल ने कहा है हाई कोट ने नर्सिंग काउंसिल से लिखित में जवाब मांगा है नर्सिंग कॉलिज फर्जिबारे की वज़े से मानिता नहीं दी गई थी हाई कोट ने 5 सितंबर को अगली सुनवाई इस मामले में ताई की है तो ये बहुत बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं दरसल B.A.C. नर्सिंग का सत्र 2023-2024 जीरो इयर गोशित हो सकता है इस वक्त संजीव चौधरी जी इस फैसले को इस आदेश को और ज़्यादा समझने के लिए उनके पास चलते हैं मेरे सयोगी वरिस सयोगी संजीव चौधरी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं संजीव जी पहला सवाल ये है कि अगर जीरो इयर 2023-2024 घोशित होगा तो इससे क्या फर्क पड़ेगा कितने चात्रों को फर्क पड़ेगा और चुकि सिर्फ मौकिक जवाब दिया गया है ये फाइनल है या उमीद बाकी देखे जो आज हाई कोट में बहस होई है उसमें नर्सिंग काउंसल आफ इंडिया की तरफ से ये पता दिया गया है कि जो अयोग की घुशित कॉलेज थे उनने भी 23-24 में बच्चों को एड्मिशन दे दिया था कि शायद उनने अनुमती मिल जाए लेकिन उनने अनुमती नहीं दी जा सकती क्योंकि आगे के वर्शोंखा काउंसलिंग शुरू हो चुकी है प्रवेश शुरू हो चुका है सरकारी कॉलेज जो जो आयोग गोशित किये गए थे उनोंने किसी भी बच्चे को एड्मिशन नहीं दिया इसलिए सरकारी कॉलेजों में जीरो इयर गोशित किया गया था और कोई फरक नहीं पड़ा लेकिन सारे मदवरदेश के निजी नर्सिंग कॉलेजेज ने बच्चों को एड्मिशन दे दिया उन्हें एक साल पढ़ा दिया और उनसे एक फीस ले दी अब सबसे बड़ा संकट यह बच्चों के सामने है कि वो ना तो बापिस फीस मिल पाएगी और ना ही उनका वर्ष वापिस आएगा उन्हें फिर पढ़ना पड़ेगा इस तरह से एक वर्ष भी खड़ाब होगा पैसे भी जा रहे हैं और कुछ होने की उमीद नहीं है अब चुकि जो आपने कहा कि कोई उमीद क्या बाकी है तो कोई उमीद अभी बाकी नहीं लग रही है क्योंकि बाकिक जवाब प्रसुत किया गया था जैसे कोर्ट ने कहा है कि आप इसे लिकित प्रसुत करें तो पांच सिटमबर को लिकित जवाब प्रस्तुत किया जाएगा जिसमें यह है कि अब इस वर्ष को जिरू एर गोशित किया जाएगा और जो बच्चे बैटे हैं उन्हें अभी तक तो यह उमीद है कोट के रुख से कि उन्हें कोई रहत मिलने की उमीद नहीं है तो ऐसे में सवाल है संजीम जी कि इसमें चात्र चात्राओं क्या क्या कसूर कारवाई तो उन कॉलेजिस पर होनी चाहिए जिन्होंने बिना माननिता लिए एड्मिशन दे दिये सीटे भर दी और अब माननिता ने उनके पास बिल्कुल इस पूरे नर्सिंग कॉलेज के प्रिकरण में उन बच्टों का कोई कसूर नहीं है जिनके ओपर ये गाज किरी है कभी अमानिता की कभी जीरो एयर की कभी उनने तो फीस भीती है लगातार जोब हम बच्चे से बाथ करते हैं ठहुत करीब गर के बहुत छोटे गरों के बच्चे भी इसमें हैं जो लगातार 30,000 साल से पैसे दे रहा है लेकिन उनके एक्जाम नहीं हो रहे हैं, उनको कोई डिगरी डिप्लोमा कोर्स का सार्टिफिकेट नहीं मिल रहा है, आज वो पैसे भी दे चुके हैं, वर्ष मी कराब कर चुके हैं, उनका भविश्य फिलहाल तो अंदकारमा है, इस तरह से लाखों बच्चे मदप्रदेश के इस हा रखो नर्सिंग चात्रों चात्राओं के बविश्य से जड़ा सवाल है, खबर है और खबर यह है कि साल 2023-2024 को इंडिन मेडिकल काउंसिल ने, इंडिन नर्सिंग काउंसिल हमाफ कीजे, उन्होंने जीरो एयर गोशित करने को काया, और मौकिक जवाब ये कोट में दिया ग आगे